इसलिए विशेश रूप से आभार वेक्ट करता हूँ आपका और जिस तरह से दिल्ली में भी आपरेशन लोटस सुरू कर दिया गया है आपने देखा किस तरह से हमारे एक मंत्री को जिस पर पहले एडी का छापा पड़वाया गया और बाद में उसको इस्तीफा देने का दबाव बनाया गया इस लडाई में आपके हमारा साथ दिया फिर से मैं आपकी पार्टी का और आपका हिर्दे से आभारी हूँ ये 2024 का चुनाव कोई सामान ने चुनाव नहीं है ये भारत के लोकतंत्र को बचाने का चुनाव है बाबा साहथ के संविधान को बचाने का चुनाव है और समाज के वंचित पिछडे सोसित लोगों के अधिकार जो चुने जा रहे हैं देश के नौजवानों को बेरोजगारी के दलदल में जो धकेला जा रहा है इंदुस्तान को जो महंगाई की चपेट में लिया जा रहा है उससे बचाने का चुनाव है ये 2024 का चुनाव कोई सामान में चुनाव नहीं है ये एक ताना सा हुकूमत के खिलाफ लोगों को लामबंद करने का भी चुनाव है और मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूं कि इंडिया गडवदन 2024 का चुनाव जीतेगा और समाजवादी पार्टी के जितने भी आज जो बातचीत हुई आप से अचेलेश जी से अद्धिक जी से जहां जहां समाजवादी पार्टी के केंडिडेट उत्तर प्रदेश में हैं हम यूपी का चुनाव नहीं लड़ने हैं हमारा एक एक कारेकरता जहां हमारे निर्वाचित प्रत्मिदी हैं सभासर्द हैं चेर्मेन हैं वो सारे लोग और ए सम करने की लड़ाई है और मैं तो बार-बार कहता हूं कि कोई भी राजनेता अगर वो चुनाव जीत रहा होता है तो ऐसे हथकंडे नहीं अपनाता जैसे प्रदार मंत्री जी करने हैं अगर आप अपने विपक्षियों पर मुकदमे लगा रहे हैं उनको फरजी मुकदमे लगा के जेल में डाल रहे हैं तो इसका मतलब आपके अंदर पॉन्फिदेंस नहीं है जब ये करें अपना फेवरिट शोओ फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शोओ अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे